हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल अलकास कार्डन लॉग और फ्रेंट्स जैसा कि आप देख रहे हैं यह मेरे हिबिसकस के फ्लावरिंग प्लांट्स है जिन्हें गुड़हल भी का जाता है हिंदी में और इनमें रेड कलर की फ्लावर्स आते हैं फ्रेस हि इसी विसकस का मैं तो आज मैं इस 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 वीडियो के प्लांट है तो आज इस इस वीडियो धुट शेयर करने मलाजी हूं आज मैं ऑामको बता हूंगी कि किस तरीक से तो बड़ डॉप का सॉलीशन भी इस वीडियो के थूरू मैं आपके साथ सेयर करूंगी और साथ यह साथ इस प्लांट की जर्नल के टिप्स भी आपके साथ शेयर करूंगी और कुछ ऐसी ट्रिक्स और कुछ ऐसे फाटी लाइजर सापको वीडियो गिलास में जिससे आप अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही इंफोमेटिव वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं पर सबसे पहले बात करें इस प्लांट की जर्नल केर की तो इस प्लांट दोपेर की बहुत ज़ाद तेस संलाइट में आप गर्मियों में से ना रखें आप सुभिछे से लेकिए और दोपेर को 11-12 बजे तक इस से डारेक्शनलाइट में रखें तो इस तरीके की लाकेशन आप अपने प्लांट को दोई यहाँ पे इस तरीके की बहुत ज़्यादा ड्राइब तो उससे भी इसकी बर्स होती है वह यलो होके और गिरने लगती है यह भी कारण होता है बढ़ ड्रॉप का तो बहुत ज़्यादा आपको ड्राइब नहीं करना है अपनी इसमें बर्स वगेरा बन रही होती है और सेकिंड फ्रेंस काई बार के कितर्य के पैस्ट वगरण अटेक कर देते हैं जैसे एफिट्स हो ग्या मिलिबॉडग्स हो ग्याद वाइक उसी होती है और हीछिनी बीटल्ण। लुख़फ़ी शुक्रइब पैस्ट होते हैं जो इसके बढ़्स के अपर अटेख कर देते हैं जिससे भी इसकी वर्ड्रॉप होने लगता है तो फ़र्ट जब हमने महनत किये और बहुत सारी बढ़ इसमें बढने लगते हैं तो उस टाइम पे हम अपनी महनत को जाया तो नहीं जाने देंगे लिए इस तरीके से होने लगती है जब पैस्ट बगरा इंसेक्स बगरा इस पे टक करते हैं तो इसके बाद फैंस्स इसे सेब करने के लिए हम यह तो आप प्रैसर पंप यूज करें या आप नीम होइल का प्रय यूज आप खेव्य प्रशिव स्प्रश्ट कसका है तो तिर ली चीज आप यूज कर सकते हैं आ जाहां आ एक आप लिग ठोड़ी पानी पनी और आपने प्लाण्ट के ऊपर अपने प्लाण्ट को पूरा मैं नहला दूं गी जहां जहां बि मेरे प्लांट के उपर इंसेक्ट ने अटक किया है देखिए यह मैं पूरे अपने प्लांट की ब्रांचीज को लीप्स को बर्ट को और यह जो पॉट की सोयल है सभी में मैं स्प्रे कर दूंगी इंसेक्टिसाइड का यह इससे कोई भी कीडे होते हैं किसी भी तरीकी के जो हमारी बर्ट को खाते हैं और घ्राब करते हैं तो उन्हें हम इस तरीके से डूर करेंगे और जो chemical insecticide होते हैं chemical pesticide जो होते हैं उनकी smell ऐसी होती है कि काफी दिनों तक फिर कीड़े attack नहीं करते हैं हमारे plant के उपक आप चाहें तो neem oil spray कर सकते हैं या आप प्रेशर पंप से वाश भी कर सकते हैं अपनी plant को लेकिन प्रेशर पंप से मैंने वाश कर रखा है कई बार फिर से दो तीन दिनों बाद फिर से कीड़ों का attack हो जाता है और नी मेरे पास है नहीं तो मैंने chemical insecticide हैं के उपर यूज किया है और अब लगबकल तक ही सारे जितने भी इसके उपर पैस ने अटक किया है उसारी ही पैस्ट हट जाएंगे मर जाएंगे और फिर कल सुबह मैं इसे प्लेन वाटर से फ्रेश वाटर से आपने जातकी बाद वाड़ को बढ़न का है उसे नहीं उस सारी नहीं आपन इस उस नहीं दिदें हैं अग्स ँग मेना अजय करने बाद रह से क्र्मियों पर बात करें हैं तो आपके ही बिस्पस में भी बहुंचाहदा मात्रमेंडित ignore बार्बरी मार्च और सबस्क्राइबनें को किना बार्फ टुनिंग प्रुन को होती है तो जो भी एक आपके की प्रूंट लागी हो रही है आपका प्लांट आउट ऊफ कंड्रोल हो रही है उसकी ग्रोहत उसकी स्टैम्ट स दर Έज़गा रही है तो उसकी एक प्रोपर शेप देने के लिए आप उसकी फ्रूनिंग कर लिए जब भी आप प्रूनिंग करते हैं तो एक ब्रांचिस में से दो तिन ब्रांचिस नहीं निकलती हैं और जो भी नहीं ब्रांचिस निकलती हैं उनमें ही बर्च वगरा आती हैं उनहीं में फ्लावी छो सॉयल तो उसके तुम्य को सॉयल रह जाती है उसमें। नुट्रिस बनाएंगें। उसे एस Mêmeusa हैं हैं को सॉयल मैं नुट्रिंस नड़ते हैं। पूदे आदे ग्रोथ यहांरे कुछ हुरी आरा हैं। तो जितनी आप 3-4 इंच की सोईल अपने पॉट की निकाल देते हैं उसकी जगह आप इसमें कमपोस्ट भर दीजिए अपने पॉट में और उसके बाद फिर से एक मिट्टी पर अताप लगा लीजिए और उसके बाद आप ऐसा करें कि जितना पानी अपने पॉट में आप डा इसे क्या होगा अगर हमारी सोईल में कोई फंगस कोई भी बाइरस वगर अगर डिबलप हो रहे हैं तो वह मर जाएंगे एक तो फंजी साइड से और दूसरा इसे हम थोड़ी सी रिच सोईल दे देंगे तो इसकी फिर से एक रोज शुरू होनी लगेगी और तीसरा फ्रें करें और फिर बाहर छोड़ दें आप इसे और फिर उसके बाद फ्रेंसे आप इसे डारेक्शन लाइट में ही रखें कुछ दिना और लगबग एक वीक के बाद हम कुछ दूसरे फर्टिलाइजर इस पे अपलाई करेंगे ताकि इसमें जादा से जादा बर्स वगरा आएं और जदा से जदा आपका प्लांट हैवी हो तो फिर लगबग एक वीक के बाद जब इसकी थोड़ी थोड़ी सी ग्रोथ शुरू हो जाती है तो आप इसके बाद ऐसा करें इसके पॉट की रिम के साथा आप आधा टी स्पून के करीब आप पोटाश एक टी स्पून के डाले और लगबग 38- 15 तक जर्वेसरें अपने pot के लिएक पर ठाफ में वर्ती है यह विट्लैक करता है इपसम सॉल्ट एड़ कर लें और आधा टीस्पून के करीब आप उसमें एंपीके 90-90-90 उसको अच्छे से डाइलुट करके उसी एक लीटर पानी में और अपने इसके उपर ही विसकस के उपर आप स्प्रे कर दें दोनों ही चीजों का उसे फ्रेंट्स क्या होगा आपके जो प्लांट के जो पत्ते हैं वो अच्छे हेल्दी मनेंगे और इसमें ज्यादा से ज्यादा ब्रांचिस वगरा आएंगी एंपीके से पूरी ताकत मिलेगी और जो भी हमने फर्टिलाइजर्स वगरा डाले है इन और्गेनिक फर्टिलाइजर्स उससे तेजी से आपका फलावर्ण होती रही है और फिर्स यह चो प Ann Commissioner Here is ug लगबग आप 1 महिने में पे यूज करके हैं अपने हिस्कस में यूज कर सकती हैं दूसरे अपने फिलावर्ण की हैं फॉलावर्ण है अप तो आप और यह बेस्ट होते हैं उनका कोई हाम भी नहीं होता है अप ऐसा करें कि जब आप प्लांट को या नर्शरी से लाते हैं आप जब भी इसके लिए बनाते हैं तो 30% आप नॉर्मल गार्डन ले ले 30% सेंड ले और 40% उसमें कमपोस्ट आड कर लें वर्मी कमपोस्ट करनेको प्रोडन में और आप एक अपने प्लार अपने पानी फ्रुट्स में डालते हैं इसे अपने फीलो वाले पौदो में डाल सकते हैं इसे फ्लावरिंग मात्रा में मस्टर केक में फॉस्पोरस-पॉटैस, नाइट्रोजन भी होताँ होता है काफी वात्रा में इसमें упчи पाये जाते हैं जिसने आपके प्लांट की ओल अवर ग्रोथ काफी अच्छी से होती और इसका कोई साइड़ इन नुकसान को इसलिए तरीके से आप और न और इंग फर्टिलाइजर को इन अपने लिसकश में तुर्व इस तो आपका प्लांट काफी अच्छी मात्रा में रहेगा बड्स पर्मीशन करें तो अच्छी नाच्छी मात्रा में लगातार इसकी प्लाविंच को मेरी इंफ्रमेशन पसंद आई होगी और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मेरी वीडियो को लाइक और शेर कीजिए अधि आपका वीडियो के रिगारें कोई कोशन हो या कोई सजेशन हो तो आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं मैं पूरी कोशिश करूँगे कि आपके सब ये कमेंट से जवाब मैं ज़रूर दे पाऊं ओके फर्स इसी के साथ मैं वीडियो समाप्त करती हूँ बाई